esteem asalamualikum Welcome to the second episode आज हम बात करेंगे frequency वी कंश्वरORA है दूरी समझता हूँ कि मैंने तक्रीमान साड़े 3.5-4 साल प्रीलांसिंग कि हुई अपनी जिंदगी में और मैं अपने शीर करना जाता हूं आप से ताके आप उस Trap में न फ़स जाएं जिसमें मैं एक time पे फस चुका था तो आज हम discuss करेंगे वो 7 reasons जिनकी वैसे मेरे हाल से आपको freelancing नहीं करनी चाहिए Number 1, अगर आप एक self-taught programmer है या पर computer science या software engineering में आप graduate होने वले हैं तो the number 1 thing that you need in your life right after you graduate is mentorship अगर आप मेरे से पूछें के वो कौन सी एक चीज़ा जो मैं कर लूँ जो मेरी पूरे करीर में मेरी बहुत हेल्प करेगी तो I would say look for people who are good mentors अपना करीर शुरू करने के बाद मैंने जो अपने mentor से चीज़ें दो से तीन महीने में सीखी हैं अगर वो मैं खुछ सीखने लग जाते तो मुझे तकरीवन दो से तीन साल लग जाते है उतनी ही progress करने में software engineering और coding में mentorship सब सब दा important इसलिए है क्योंकि वो आपको day to day के काम नहीं बताएंगे कि आपने कैसे करने हैं वो आपको यह नहीं बताएंगे कि आप कौन से ऐसे tools हैं जो आपको यूज करने चाहिए ताके अपने time का best use कर सकें और सबसे important वो आपको यह बताएंगे कि सीखने का क्या तरीका होते हैं अगर कोई भी चीज में आप फस गये हैं या कोई आप नई technology सीख रहे हैं तो इसको सीखना कैसे है तो अगर आप अपना career start करने लगे हैं और आपको अपस choice है कि एक तरफ ऐसी company है जिसका culture बहुत अच्छा है compensation बहुत अच्छी है, packages बहुत अच्छी है लेकिन एक तरफ ऐसी company जिसमें mentors बहुत अच्छे हैं तो I would say choose the company which has better mentors जहां पे jobs पे आपको अच्छे mentors मिलने का at least एक chance है फ्रीलांसिंग में आपको पस mentors मिलने का बिकुल भी कोई chance नहीं है फ्रीलांसिंग में you're pretty much the only person in the room and वो एक saying है ना के when you're the smartest person in the room you're in the wrong room तो आप एक silo में अकेले काम कर रहे होंगे and you'll pretty much not have anybody who can guide you यह तीनों चीज़ा है काफी interlinked है कहते हैं कि you're the average of the five people you spend the most time with so अगर आप एक अच्छी software company में काम कर रहे हैं तो आपको चांस मिलेगा diverse लोगों के साथ interact करने का और वो आपके opinions को आपके beliefs को different situations में चैलेंज करेंगे चाहे वो technical situations हो या non-technical हो आपको अपनी job पे different चीज़ों का exposure मिलेगा जैसे कि क्लाइंट से communication कैसे करनी है मुश्किल सिचुएशन को कैसे handle करने है तीम में किसी के साथ conflict हो तो वो resolve कैसे करने है एक और चीज़ और teamwork के विकुल साथ ही आती है वो है feeling part of a greater mission than your own self Freelancing में अकर आप काम कर रहे होंगे तो काफी साथ chances है कि आपकेले ही काम कर रहे होंगे लेकिन जब आप एक team में एक significant size के project पे काम करते हैं तो you'll feel that the work that you're doing is so much meaningful and it is impacting real world problems मेरे लिए personally यह चीज़ बहुत important है कि मुझे पता हो कि the work that I'm doing has an impact in the real world Number 3, Growth मैंने अपने experience में सबसरा growth अब किया है जब मैंने किसी mission critical software पे काम किया कोई ऐसा project, कोई ऐसा software जिसमें गल्तिकी कोई गुझाइश नी थी For example, Uber Uber का सबसे important part उनके business का उनकी technology है अगर Uber की technology 10 minute के लिए बंद हो जाती है तो उनका पूरा business 10 minute के लिए बंद हो जाता है Freelancing में बहुत कम chance है कि आप किसी aise significant project पे काम कर रहे हो जो mission critical हो आप mostly अकेले ही काम कर रहे होंगे और आप किसी ऐसे चोटे project पे काम कर रहे होंगे जो अपनी initial stages में होगा या कोई proof of concept बन रहा होगा या फिर किसी legacy software के अंदर आप कुछ मामूली सी changes कर रहे होंगे So just summing it up मेरे opinion में growth आपकी तभी होती है जब आप smart लोगों के साथ मुश्किल projects पर मुश्किल customers के साथ काम करते है Number 4 The flexibility of switching domains Let's say आप freelancing कर रहे हैं आपने 6 महीने बाद आपने अंदादा लगाया कि मेरा जादा इंट्रस्ट डेवॉप्स की तरफ है तो freelancing में ना ही तो आपके बास इतना time होगा ना discipline होगा और ना ही इतना financial cushion होगा कि आप अपनी training में तकरीब एक से देड़ महीने का time on the other hand अगर आप एक अच्छी software company में काम कर रहे हैं और आपका track record अच्छ है तो the chances are that they will accommodate you in the field of your interest as soon as a job opening comes मेरे experience में software companies के अंदर project switch करना team switch करना और even domain switch करना relatively easier compared to doing that in freelancing Number 5. Short versus long term thinking Simply put, freelancing short term thinking है आप सोच रहे होते हैं किस तरह इसे skills develop करूँ कि मैं सबसे सार पैसे कमा सकता हूँ However, अगर आप career की बात करते हैं तो you're thinking of ways to improve or to train yourself to become the most valuable person Nawal Ravinkan ने 2017 में अपनी एक tweet में का था कि knowledge workers को athletes की तरह काम करना चाहिए They should train, sprint, rest and reassess Freelancing में you're just sprinting all the time क्यूंकि sprinting के इलावा किसी भी चीज़ पर आप कोई time invest करेंगे तो आपके अपनी jeb से जा रहा होगा However, I have found this training and sprinting to be very useful in my own career You train for some time and then you sprint you experiment it in real life and then you reassess what you need to do train again and then repeat it तो यह चीज़ अगर आप करेंगे तो आपको काफी जादा help करेंगे आपके professional career में Number 6 जो के बहुत ही major point और बहुत self-explanatory है के freelancing का experience industry में count नहीं होता Unless के वह बहुत ही extraordinary experience हो The industry doesn't consider your freelancing experience as experience तो यह सारी वजुहात है जो मेरे opinion में जिनकी वैसे आपको freelancing नहीं करनी चाहिए specially early on in your career लेकिन जरूरी नहीं है कि आपको बिल्कुल भी freelancing में करनी चाहिए मैंने अपनी जिंदगी में तक्रीवन सारे 3-4 साल freelancing की है बहुत enjoy भी किया उसकी वैसे और यह वो सारी situations है जिनमें आपको freelancing कर लेनी चाहिए अगर आप student life में और university life में तो बहुत likely है कोई भी software company आपको full time job नहीं देगी तो freelancing is the closest thing you can get to industry experience अगर आप jobless है अगर आपको कुछ पैसो की जरूरता या पर आपकिसी ऐसे लेवल पर पहुच गई आप यहां पर आप नी domain में expert हैं तो इन चैसे मेरे छाल से freelancing आपको कर लेनी चाहिए and the times where I feel you should absolutely not be freelancing are at your graduation तो आपको बिल्कुल कोई experience नहीं है या पर नहीं when you have more important things going on in your life क्योंके full time job के साह freelancing करना बहुत बहुत मुश्किल हो जाता है और No.3 When you're generally not an expert in your field So I hope I've been able to communicate to you के मैंने अपनी जिंदगी में कब-कब freelancing की और कब मैंने freelancing छोड़ दी Thankfully मैंने उस ताइम पर freelancing छोड़ दी जब मैं अपना career start करने लगा था वरना I would have ended up in the same loop अगर आप इन में से किसी चीज़ से disagree करते हैं तो बिल्कुल आप कर सकते हैं आप नीचे कॉमें में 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 करें and I'd really be happy to learn from your experience और अगर आपके कोई questions हैं जिनको मैं आंसर कर सकता हूँ freelancing से related या जनरली पाकिसा में software engineering से related तो वो भी आप comments में drop कर दें मिलते हैं आप से इंशाले नेक्स एपिसोड में Thank you